जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम अतुल मैथिल, स्वागत है आपका अपने YouTube channel पे। तो भाई आज की वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा, क्योंकि AMC सेंटर के ना काफ़ी बच्चों के मैसेज आ रहे थे कि भाई जो अब AMC सेंटर की जो नेक्स्ट भर्ती निकलेगी, अक्टूबर में निकले या नवंबर में निकले, तो उसमें GD के पद पे भर्ती होगी या नहीं होगी, या सिर्फ NA के पद पे भर्ती होगी। तो आज की वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी बताऊंगा। हो सकता है कि आपके लिए गुड न्यूज़ है, क्योंकि जो मुझे सेंटर से पता चला वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो वीडियो में इसी के चलते एक लाइक कर देना और नए हैं तो चैनल के साथ जुड़ जाना। तो देखो, काफ़ी बच्चों का सवाल था कि भाई AMC सेंटर की भर्ती कब निकलेगी। तो सबसे पहले देखो मैं आपको ये बता दूं कि भाई इसकी जो भर्ती कब होगी। तो आपने जो पहले देखा होगा 2022 में जो हमारे इस सेंटर की भर्ती हुई थी, लगभग सितंबर इसका सितंबर में इसका नोटिफिकेशन आया था और नवंबर में एक से पाँच तक आपकी भर्ती चली थी। और वो भी सभी बच्चों ने अपना रजिस्ट्रेशन किया था। रजिस्ट्रेशन के बाद दोस्तों उन्हें टेक्स्ट मैसेज आया था कि आपका इंडेक्स नंबर ये है, आपको उस दिन रिपोर्टिंग करनी है सेंटर में, क्योंकि उन्होंने सभी चेक किया था आपका डाटा, यानी कि उसमें आपके रिलेशन भी, मार्कशीट भी, कितने नंबर हैं, डोमिसाइल, यानी कि सबको चेक करने के बाद हाँ ये ओरिजिनल है, तब आपको एक इंडेक्स नंबर प्रोवाइड करवाया आपके टेक्स्ट मैसेज पे, ठीक है। फिर आपको उस दिन एक डेट दी कि उस दिन आपको आना है, फिर आप उस दिन गए और भर्ती आपकी हुई। तो भाई अभी मैं आपको बता दूं तो देखो आपकी जो भर्ती है लगभग आपकी सेम वही प्रोसेस रहेगा जो 2022 में था। लगभग एक डेढ़ महीने पहले नोटिफिकेशन आ जाएगा और फिर आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, फिर आपको इंडेक्स नंबर मिलेगा, फिर आप सेंटर की भर्ती में जाओगे, ठीक है। ये तो भाई हमारा भर्ती का प्रोसेस था। बाकी बस आप अपनी तैयारी करते रहें। अभी आप ये भी पूछोगे भाई कौन सी बुक से तैयारी करें, तो देखो यहाँ पर आपको साइड में शो हो रही होगी ये हमारी नर्सिंग असिस्टेंट वाली, क्योंकि आपका जब एग्जाम होगा ना भाई बहुत टफ लेवल पे होगा, तो अभी से आप तैयारी करोगे तो आपका एग्जाम आराम से क्लियर हो जाएगा। तो बुक की जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर बाय कर लेना, राम सिंह यादव की, और ही क्या बोलूँ मैं, ठीक है। अब मैं आपको ये बता दूं कि भाई इसमें GD की भर्ती होगी नहीं होगी। तो भाई देखो एक भाई था जिसकी कॉल आई थी, मैंने कॉल नहीं की थी, भाई की खुद कॉल आई थी। पहले तो भाई ने पूछा भाई भर्ती कब तक आ सकती है, तो भाई को मैंने ये बताया कि भाई लगभग हमारी इस टाइम तक भर्ती आ जाएगी और इससे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगा, फिर आप रजिस्ट्रेशन करना, फिर उसी के अकॉर्डिंग आपको बुलाएंगे वो। तो फिर भाई ने कुछ क्वेश्चन किए, मैंने उनका आंसर दिया। फिर भाई ने अपनी तरफ से बोला भाई देखो मैं आपको बताऊं आप सच बोल रहे हो, क्योंकि मेरे पिताजी हैं सेंटर में और उन्होंने बताया है बहुत जल्दी भर्ती आने वाली, नोटिफिकेशन कभी भी आपको यानी कि मिल सकता है, लगभग सितंबर तक उन्होंने बताया था। और पहले रजिस्ट्रेशन होगा और अब इस बार यानी कि इस बार आपकी GD की भी इसमें ट्रेड रहेंगी, जो भाई ने मुझे बताया था वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो भाई ने बताया कि भाई पिताजी बोल रहे थे कि GD की भी ट्रेड रहेंगी और यहाँ पर हमारी NA की तो है, क्योंकि नर्सिंग असिस्टेंट से रिलेटिव हमारे सेंटर है, ठीक है। तो ये आपके लिए अच्छी खबर है, बस अभी से आप तैयारी करना, ठीक है, क्योंकि आपकी जो है भर्ती बहुत जल्दी आने वाली है। फिलहाल अक्टूबर के महीने में बात करूँ, अक्टूबर नवंबर के महीने में तो लगभग हमारी दस बारह सेंटरों की भर्ती होगी, हो सकता है कि ज़्यादा सेंटरों की भी हो। तो वैसे आप अपनी तैयारी में लगे रहना। और जितने भी भाइयों के अब सवाल थे अब ये मत पूछना कि भाई AMC सेंटर में GD की भर्ती होगी नहीं होगी, तो मैंने देखो आपको सीधा सा जवाब दे दिया है, क्योंकि अब इसमें भर्ती होगी GD की, क्योंकि एक भाई था उनके पिताजी लगे हुए हैं ऑन ड्यूटी हैं, तो उन्होंने बताया था, क्योंकि हर कोई पूछ लेता है कि भाई मान लो कि मेरे भाई लगे हुए हैं सेंटर में, तो मैं पूछ सकता हूँ कि भाई इस सेंटर में भर्ती कब होगी, तो वो ज़रूर कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन अंदर से ला के हमें बता सकते हैं। तो सेम प्रोसेस उस बच्चे ने किया था और उन्होंने अपने पिताजी से बात की और उन्होंने बता दिया। तो भाई GD की भर्ती होगी और NA की भर्ती होगी, बस आप अपनी तैयारी में लगे रहें, जुटे रहें। बाकी जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा तो आपको तो चैनल पर मिल ही जाएगा, क्योंकि आपका अपना चैनल है, ठीक है। तो बाकी आज की वीडियो में इतना ही, क्योंकि काफ़ी बच्चों के चेहरे पर स्माइल आ गई होगी, क्योंकि यार अब तो GD की भर्ती होगी, चलो देख लेंगे। बस डॉक्यूमेंट में कोई कमी नहीं होनी चाहिए भाई, अगर डॉक्यूमेंट में कोई कमी हुई तो आप जब रजिस्ट्रेशन करोगे ना तो रजिस्ट्रेशन फील्ड आ जाएगा, फिर आप भर्ती में नहीं जा सकते हो, ठीक है। जय हिंद।